Snowdrop एपिसोड चौदह के स्टार्ट में ली और सुहो एक दूसरे की तरफ गन पॉइंट करते हैं और सुहो ली को कहता है कि मैंने जैसे सुना था वैसे ही सारे साउथ कोरियंस गद्दार है क्या? ली कहता है कि मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं है, मैं तुम्हें यहाँ से वापस नॉर्थ कोरिया भेज नहीं सकता हूँ। सुहो बोलता है कि मैं ज़िंदा रहने के लिए तुम्हारा साथ दे रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि मैं साउथ कोरिया के साथ हूँ। कुछ भी हो जाए मुझे नॉर्थ कोरिया में जाना ही होगा क्योंकि मेरी बहन सुही को मुझे बचाना है। एएनएसपी के बेस में नाम टेल एजेंट्स को ऑर्डर देता है कि रात को हॉस्टल उड़ा दो और तभी उसे सूर्यन का फ़ोन आता है। यहाँ ली सुहो को बोलता है कि अब हम फाइट नहीं कर सकते, हमें साथ में काम करना है और वो दोनों अपने गन्स नीचे रख देते हैं। ली सुहो को बोलता है कि चंग्या इतना सारा पैसे लेके सच में यहाँ आएगी कि नहीं पता नहीं, वो पैसा लेके दूसरे देश भागकर अपनी ज़िंदगी ऐशो आराम से गुजार सकती है। सुहो उसे कहता है कि मुझे पता है कि वो पैसे लेकर नाम टेल को भी बोल सकती है कि हॉस्टल को उड़ा दो और खुद की आइडेंटिटी छुपा लेगी, लेकिन अभी उस पर ट्रस्ट करना इम्पोर्टेंट है। सुहो फिर ली को एक नोट देता है जिस पे जो नॉर्थ कोरिया से उसे मैसेज आया था वो लिखा है। उस पर लिखा होता है कि हॉस्टल को उड़ा दो, नहीं तो तुम्हारे बहन सुल्ही को हम मार डालेंगे। प्रेयर रूम में सुहो और यंगरो बात करते हैं कि हमारी ज़िंदगी अगर हम नॉर्मल होते तो कैसे होती। सुहो कहता है कि वो एक सिंगर होता जो कैफ़े में गाता क्योंकि उसके पापा भी सिंगर थे। यंगरो बोलती है कि वो हर दिन उस कैफ़े में जाती सुहो से मिलने। सुहो से सॉरी बोलता है कि मेरे वजह से तुम्हें इतनी परेशानी हुई, तो यंगरो कहती है कि तुम खुद की मर्ज़ी से ये नहीं कर रहे हो, ये मुझे समझ में आता है। सूर्यन और नामटेल की बात होती है कि सुहो को नॉर्थ कोरिया ने बताया है कि हॉस्टल को उड़ा दो जल्दी से, तो तुम जल्दी से हमें 300 मिलियन डॉलर भेज दो। नामटेल खुश हो जाता है कि अब उसे कुछ नहीं करना पड़ेगा। वो चांगसू के सेक्रेटरी को कहता है कि हमारा सिर्फ अब एक ही प्रॉब्लम है, वो है चांगसू, क्योंकि उसने तुम्हें देखा था गोली चलाते हुए। वो सेक्रेटरी चांगसू को मार डालने के लिए जाता है, तभी उसे दिखता है कि चांगसू की वाइफ ज़ोर ज़ोर से रो रही होती है और बोल रही होती है कि आप ऐसे कैसे कर सकते हैं। सेक्रेटरी नामटेल को बोलता है कि टीवी देखो, और टीवी पे यही दिखा रहे होते हैं कि चांगसू की हालत ख़राब हो गई है। नामटेल बोलता है कि फिर हमें कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। शार्लेट को उल्लू बनाने का प्लान सक्सेसफुल हो गया होता है क्योंकि आन से वो पैसे लेके अकाउंट में रखती है और फॉरेनर जिसे हमने लास्ट एपिसोड में देखा था उसके साथ डील भी कर लेती है और वो सारे पैसे अब चंग्या के हाथ में आ गए होते हैं। चंग्या रेडियो से सुहो को कॉल करती है और बताती है कि उसके हाथ पैसे लग गए हैं और वो रात दस बजे तक हॉस्टल आ जाएगी। वो ली को बोलती है कि हाना को बताओ मेरा पीछा ना करे और बोलती है कि अब हाना मेरी मदद करो, मेरे घर में एक घंटे में आ जाओ। ली अपना ट्रांसमीटर चार्ज करने के लिए जाता है, तब बुनोक उसके ट्रांसमीटर को देख लेती है और उसका पीछा करती है। ली और वार्डन पी बात कर रहे होते हैं कि चंग्या आज रात आ सकती है और बुनोक ये सुन लेती है। वो दोनों वहाँ से जाने के बाद बुनोक वार्डन के सीक्रेट रूम में जाकर ट्रांसमीटर से आन को फ़ोन लगाती है और बोलती है कि चंग्या एक नॉर्थ कोरियन जासूस है।
ये सुन के आन एक टीम को अपने साथ लेके चंग्या के घर उसे पकड़ने जाता है। चंग्या अपने घर पहुंची होती है और वहाँ हाना भी पहुंच गई होती है। हाना आन पुलिस हेड को और बाकी की टीम को देखती है जो चंग्या का पीछा कर रहे होते हैं, तो वो जल्दी से आन की कार में से फ़ोन निकालती है और चंग्या को फ़ोन लगाकर बताती है कि भागो, आन आ रहा है। चंग्या के रूम में तभी आन आ जाता है और वो छुपकर भाग जाती है और सारे एजेंट्स उसके पीछे भागने लगते हैं। वो नीचे पहुंचकर हाना की गाड़ी में बैठकर वहाँ से चली जाती है। आन उसके घर की तलाशी लेता है तो उसे चंग्या की सीक्रेट रूम में सभी एएनएसपी के लोगों की इन्फॉर्मेशन दिखती है। हॉस्टल में बुनोक बाथरूम में खुद से बात कर रही होती है कि ये एएनएसपी वाले कर क्या रहे हैं, उन्हें डायरेक्टर की बेटी को बचाना नहीं है क्या। तभी सांगबॉम वॉशरूम से बाहर निकलता है और पूछता है कि क्या बोली तुम, डायरेक्टर की बेटी यहाँ है? मैं जब तक अच्छे से बात कर रहा हूँ तब तक मुझे तुम बता दो। तो बुनोक उसे सब बता देती है। सब लोग प्रेयर रूम में होते हैं और वहाँ सांगबम जाके बोलता है कि ली डिटेक्टिव, एएनएसपी की डायरेक्टर की बेटी यहाँ है, तो तुम ये यूज़ क्यों नहीं कर रहे? तो सब लड़कियाँ एक दूसरे की तरफ देखती है और कहती है कि एएनएसपी की डायरेक्टर की बेटी यहाँ रहती है। तभी वहाँ यंगरो आती है और सांगबंग बोलता है कि देखो आ गई। सभी लड़कियां यंगरो की तरफ गुस्से से देखते हैं और उसे बोलते हैं कि तुम खूनी की बेटी हो, तुम्हारे पापा ने कितने लोगों को टॉर्चर किया है, हमें तुम जैसी झूठी से बात नहीं करनी है। हेरियोंग उसे बोलती है कि तुम रूम में आने की भी बात मत सोचना, और सारी लड़कियां वहां से चली जाती है। वार्डन यंगरो को पूछती है कि क्या तुम ठीक हो, तो यंगरो कहती है कि हाँ, गलती मेरी ही है, मैंने उन्हें कभी बताया नहीं, और वहाँ से भागकर टेरेस के रूम में जाती है। सुहो को यह पता चलता है और वो भी वहाँ जाता है और यंगरो को हक कर लेता है। यहाँ हाना और चंग्या गाड़ी में आन से भागकर बैठे होते हैं। चंग्या हाना को बोलती है कि जैसे एएनएसपी मुझे पकड़ने आई वैसे तुम भी वहाँ कैसे आई, तुमने ही एएनएसपी को बताया ना कि मैं जासूस हूँ। हाना बोलती है कि मैं क्यों बताऊँ, तुम्हारा जिंदा रहना ली और सुहो के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चंग्या को अभी भी हाना पे ट्रस्ट नहीं होता है तो वो उसको मारती है और उसको बेहोश कर देती है। चंग्या के घर नाम टेल जाता है पर वहाँ आन उसके लिए रुका होता है। आन नाम टेल को बताता है कि चंग्या एक नॉर्थ कोरियन जासूस है और उसका असली नाम रिको है और वो हाफ जापानीज हाफ कोरियन है। नाम टेल बोलता है कि वो तो सिर्फ मेरी डॉक्टर है, मुझे कुछ नहीं पता। तो आन उन दोनों की रोमांटिक फ़ोटोज़ उसे दिखाता है और उसे अरेस्ट कर लेता है। हाना ली को कॉल पे बताती है कि चंग्या भाग गई है तो सुहो उठकर जू के पास जाता है। वो जू को कहता है कि चंग्या को एएनएसपी के लोगों से धोखा है और वो बाहर हमें बचाने गई थी ताकि इल्म जिरोक हमें कुछ ना कर सके। मुझे मैसेज मिला है कि अगर मैंने आज रात हॉस्टल को नहीं उड़ाया तो मेरी बहन को मार डालेंगे। तुम तुम्हारे सुपीरियर से बात करो ताकि हम जिरोक का कुछ कर सके। जू अपने सुपीरियर को मैसेज करता है कि चंग्या एक्सपोज हो गई है और यहाँ नॉर्थ कोरिया में सूर्यन जिरोक पे चिल्ला रही होती है कि चंग्या तुम्हारी एजेंट थी, अब देखो क्या हो रहा है, तुम्हारे वजह से ये सब।
शार्लेट की दुकान में नामटेल की वाइफ रो रही होती है क्योंकि चंग्या के वजह से सब बिगड़ गया है। वो शार्लेट को कहती है कि मुझे उस ज्योतिष ने बोला था कि चंग्या को तुम्हारे पति के साथ रहने दो उसके करियर के लिए, वो ज्योतिष ही फ्रॉड है और उस ज्योतिष का वो नंबर डायल करती है पर फ़ोन लगता नहीं है। शार्लेट बोलती है कि रुको मैं करती हूँ फ़ोन, और फिर से फ़ोन नहीं लगता है। शार्लेट अपने सेक्रेटरी को बोलती है कि लिंडा यंग जिस फॉरेनर के साथ हमने डील की है उसके ऑफिस को फ़ोन लगाओ। तो फ़ोन लगाने पे पता चलता है कि लिंडा यंग कभी साउथ कोरिया गई ही नहीं थी। शार्लेट ज्योतिष के घर जाती है और वहाँ भी कोई नहीं होता है।
तो वो पागल होकर चिल्लाने लगती है। हाना ली को बताती है कि उन चांगसू की वाइफ मुझे मिलने बुला रही है तो अब मैं जा रही हूँ क्योंकि टाइम बहुत कम है। वो चांगसू के रूम में जाती है तो उसकी वाइफ चांगसू का वेंटिलेटर निकालती है और चांगसू हाना को बोलता है कि मेरे साथ काम करो हॉस्टल की लड़कियों को बचाने। हाना उसे बताती है कि सुहो को ऑर्डर मिला है हॉस्टल उड़ाने का आज रात को, नहीं तो उसके बहन को मार डालेंगे। चांगसू कहता है कि मुझे ली और सुहो से बात करनी है। ली को हाना कांटेक्ट करती है और वो चांगसू से बात करता है कि न्यूज़ में दिखा रहे हैं कि आपकी सिचुएशन बहुत क्रिटिकल है, ये फेक न्यूज़ है ना। चांगसू बताता है कि तुमने जो किया उसके लिए मैं तुम्हें माफ़ करता हूँ, मुझे सुहो से बात करनी है। और वो सुहो से कहता है कि तुम लड़कियों को जाने दो और तुम सब बाहर निकलने के बाद मैं हॉस्टल को खुद उड़ा दूंगा, ताकि नॉर्थ को लगे कि तुम मर गए हो और तुम्हारी बहन भी जिंदा रह सके। तुम्हें निकलने के बाद मैं दूसरे देश भाग जाने में मदद करूंगा। ली बोलता है कि सभी लड़कियों को पता है कि इलेक्शंस के लिए ये हो रहा है, तो आप ही न्यूज़ में बताओ कि ये क्या चालू है। चांगसू बोलता है कि मैं गाल रिपोर्टर को बोलूँगा ये न्यूज़ कवर करने के लिए, क्योंकि अगर मैं पावर में रहा तो ही मैं तुम्हें मदद कर सकूंगा। सुहो कहता है कि मैं सोच कर बताता हूँ। सुहो, यंगरो, वार्डन और ली बैठ के बात करते हैं कि ये सब प्लान सिर्फ यंगरो को बचाने का तो नहीं है। तो यंगरो उसके पापा को कहती है कि मुझे और सुहो को एक गाड़ी में रहने दो ताकि मैं अपने खुद की आंखों से देख सकूं कि वो सच में सेफ है या नहीं। चांगसू बोलता है कि मुझ पे विश्वास करो, मैं सुहो को बचाने के लिए कुछ भी करूंगा। पर यंगरो कहती है कि मुझे खुद देखना है। तो चांगसू कहता है ठीक है, तुम और सुहो एक कार में साथ जाओ। चांगसू हाना को कहता है कि तुम हॉस्टल जाओ और सारी अरेंजमेंट होने पर मैं तुम्हें बताता हूँ। हाना जाने के बाद चांगसू को गुस्सा आता है कि यंगरो क्यों उस नॉर्थ कोरियन को बचाना चाहती है। तो उसकी वाइफ उसे कहती है कि हम अब ऐसी सिचुएशन में हैं जहां तुम्हारा इलेक्शन जीतना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ लोग बाहर आकर सब कुछ बता देंगे, तो तुम जब तेरह लोग हॉस्टल के अंदर होंगे तब हॉस्टल को खुद उड़ा देना। तभी प्रेसिडेंट का फ़ोन चांगसू को आता है जो बोलता है कि तुम्हारी बेटी हॉस्टल में है, याद रखो कि जब वॉर था तब एक जनरल ने खुद के बच्चों को और बीवी को मार डाला था और अब भी वॉर है, तो ये बात याद रखो, और फ़ोन रख देता है। सुहो और यंगरो बात करते हैं और सुहो उसे कहता है कि तुम्हारा एंड तक मेरे साथ रहना सेफ नहीं होगा। तो यंगरो कहती है कि मैं एंड तक तुम्हारे ही साथ रहूंगी। यहाँ चांगसू किसी को फ़ोन करता है और बोलता है कि अभी हॉस्टल को उड़ा दो, और यहाँ एपिसोड ख़त्म हो जाता है।
अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.